हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार दोस्तों, मैं शिल्पी आज यहाँ पर आप सभी के लिए उपस्थित हो गई हूँ। तो आर्ट एंड कल्चर की सीरीज़ में आज का ये एकदम से नया लेक्चर है और इसमें हम गुहा स्थापत्य कला को यानी कि गुफाओं को पढ़ने वाले हैं। इंटरेस्टिंग पार्ट है। इससे पहले मैं आपसे एक चीज़ पूछना चाहती हूँ कि क्या लास्ट फ्राइडे को जो आपको भारतीय शास्त्रीय नृत्य और लोक नृत्य का जो वीडियो मिला था आपने देखा? नहीं देखा अभी तक तो प्लीज़ उसे जाके देखिए, क्योंकि पुराना जो शास्त्रीय नृत्य का वीडियो था उसमें चार ही शास्त्रीय नृत्य थे। जो बचे हुए शास्त्रीय नृत्य थे उसको फ्राइडे वाले वीडियो में मैंने कवर किया था। उसमें शास्त्रीय नृत्य के साथ साथ लोक नृत्य भी हैं बच्चों, तो उसको ज़रूर देख लीजिए। और रही बात उसके पीडीएफ की, तो भरोसा रखिए जल्दी ही आपको मिलेगा, उस पर काम चल रहा है तो उसका पीडीएफ मिल जाएगा। बाकी जो लेक्चर्स मंडे वेडनेसडे को आपको दिए जा रहे हैं जो मैं पढ़ाती हूँ उसके पीडीएफ तो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। टेलीग्राम चैनल अभी मैं फिर से बता दूंगी, तो आप वहाँ से इन पीडीएफ्स को ले सकते हैं। अगर कोई चीज़ पूछनी है, डिस्कस करना है तो मेरे टेलीग्राम चैनल में लिंक है डिस्कशन के लिए, उस पर क्लिक करके आप वो ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। आइए शुरू करें आज के अपने नए चैप्टर को, जिसमें हम गुफा स्थापत्य को पढ़ने वाले हैं। आप जैसा स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं यहाँ पर Instagram, Facebook and then Telegram पर शिल्पी वर्मा 22। तो यहाँ पर आपको पीडीएफ अवेलेबल हो जाएंगे। अगर कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं आप। फिलहाल नोट्स बनाते जाइए, जो 2023 के लिए एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है और जो 2024 या 25 में देंगे उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, जो भी चीज़ें अपडेट हुई हैं मैं उसको अपडेट करके पढ़ा दूंगी। इसका करंट अफेयर्स की वीडियोस भी मैं जल्द लेकर आने वाली हूँ आपको, तो उसमें आपका जो आर्ट एंड कल्चर का करंट अफेयर्स है वो सब अपडेट हो जाएगा। ठीक है, और ये ना केवल पीटी के एस्पेक्ट से बल्कि मेंस के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। और मैंने बताया था कि जब सारे लेक्चर्स हमारे बच्चों कंप्लीट हो जाएंगे तो एंड में हम क्या करेंगे कि कुछ लेक्चर्स रखेंगे जिसमें हम मेंस के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो कुछ लोगों का ऐसा मानना था कि मेंस के अकॉर्डिंग नहीं, ऐसा नहीं है, मेंस के अकॉर्डिंग भी है। पहले यहाँ पर समझ लीजिए, फिर आराम से प्रश्नों को प्रश्नों के उत्तर को समझेंगे। आइए चलिए देखते हैं। देखिए यहाँ पर आपको जैसा पता है कि बैच फोर स्टार्ट किया जा रहा है, क्योंकि बैच थ्री प्रॉपर ये फुल हो चुके हैं और बच्चों की डिमांड पे कि उनको और एडमिशन्स लेना है एंड ऑल, तो बैच फोर को स्टार्ट किया जा रहा है जो कि 22 अप्रैल से, ये 22 अप्रैल जो आने वाली है उससे शुरू होगा और शाम में 6 बजे आपको प्रतिदिन ये लाइव क्लासेस मिला करेंगी। ठीक है, तो डायरेक्ट आप टीचर से रूबरू हो सकते हैं। इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए यदि आप मेरे नाम का एसवी यानी कि Shilpi Verma SV live code इस्तेमाल करते हैं बच्चों अगर आप, तो आपको ये कोर्स मात्र अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में प्राप्त हो जाएगा। तो अभी तक एडमिशन नहीं लिया है तो इस लाइव कोड का इस्तेमाल करके एडमिशन ले लीजिए, क्योंकि मात्र इस फीस में अगर आपको ये सुनहरा अवसर जो मिल रहा है उसमें आपके सपने को पूरा करने का मौका मिल रहा है, तो इसे बिल्कुल गवाइए नहीं। आगे बढ़ते हैं हम यहाँ पर। चलिए देखिए गुहा स्थापत्य कला। अब जिस तरह से मैंने यहाँ पर इस, इसका स्ट्रक्चर जो रेडी किया है उसके पीछे का मकसद होता है कि आप इसको मेंस में भी, मेंस आंसर राइटिंग में भी इस तरह से फटाफट रफ में एक्सप्लेन कर सकते हैं, क्योंकि डायग्राम्स बहुत इफेक्टिव होते हैं। आप थ्योरेटिकल पार्ट तो लिखते ही, उसके साथ साथ अगर आप डायग्राम का भी इस्तेमाल करेंगे बच्चों तो काफ़ी अच्छे मार्क्स आप प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर गुफा स्थापत्य में आज हम किन किन काल की गुफाओं के बारे में पढ़ेंगे, वो गुफाएं क्यों बनवाई गई, किसके द्वारा बनवाई गई, उसमें क्या ऐसी चीज़ें पाई गई। जैसे पहले हमने chaitya और vihar को पढ़ा था, उसी से मिलती मिलती ये चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। ठीक है, तो गुफा परंपरा में हम दो कालों की बात करेंगे, एक मौर्यकालीन गुफा स्थापत्य की बात करेंगे, ध्यान रखिएगा। दूसरा हम गुप्त और गुप्तोत्तर गुफा स्थापत्य की बात करेंगे। गुहा स्थापत्य, गुफा स्थापत्य, बोथ आर सेम थिंग. ठीक है, तो आज हम यहाँ पर गुफा में मौर्यकालीन गुफा स्थापत्य और इसके बाद हम पढ़ेंगे गुप्त और गुप्तोत्तर गुफा स्थापत्य को पढ़ेंगे। यहाँ तक क्लियर है, नोट करते चलिएगा। फिर अब आते हैं मौर्यकालीन गुफा स्थापत्य पे। तो मौर्यकाल के समय में किस तरह की गुफाएं बनवाई गई थी, किस तरह का architecture था गुफा का, कैसे चट्टानों को काट के बनवाया जाता था, किस प्रकार की गुफाएं होती थी, chaitya कितने होते थे, उसमें vihar कितने होते हैं। ठहरिए जरा, chaitya और vihar बताइए जरा क्या होता है, जल्दी जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। डिफरेंस है ना, मैंने बताया था, प्रश्न भी डिस्कस किया था, बताना पड़ेगा आपको जिसने ऑनेस्टली क्लासेस देखी है। ठीक है, बराबर पहाड़ी की गुफाएं, तो मौर्यकालीन गुफा स्थापत्य में बच्चा बच्चे बराबर पहाड़ी की गुफाएं आती हैं, नागार्जुन पहाड़ी की गुफाएं आती हैं, फिर आता है आपका उदयगिरी खंडगिरी की गुफाएं। दिख रहा है, मैं साइड हो जाती हूँ। तो मौर्यकालीन में आज हम इन तीन बराबर गुफाओं की बात करते हैं, पहाड़ी की, नागार्जुन पहाड़ी की और उदयगिरी खंडगिरी की गुफाओं को आज हम यहाँ पर कवर करेंगे। ठीक है, इसके बाद गुप्त और गुप्तोत्तर, फिर अगले काल में हम जाते हैं जिसमें गुप्त और गुप्तोत्तर के समय की बात करेंगे, तो वहां पर हम इन सारी गुफाओं को पढ़ेंगे। क्या है, अजंता की गुफाएं, एलोरा की, एलिफेंटा की, बाघ की और उदयगिरी की गुफाएं। क्लियर है यहाँ पर? चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। इसमें बराबर पहाड़ी की गुफाएं, तो हम यहाँ पर इसको देखने वाले हैं। तो इसको सम्राट अशोक के सम्राट अशोक ने आजीविकों के लिए निर्माण करवाया था। एक आजीवक संप्रदाय होता है बच्चों, तो आजीवक संप्रदाय के जो लोग हैं उनके लिए बनवाया था। और ये पहला नास्तिकवादी और भौतिकवादी संप्रदाय था। जो आजीवक संप्रदाय था आपका, नास्तिकवादी और भौतिकवादी संप्रदाय था। अगर बात करें इसके संस्थापक की, यानी कि स्थापना इसकी किसने की थी, तो मखली गोसाल ने इसकी स्थापना की थी। किसकी? आजीवक संप्रदाय की। क्लियर है, जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन। तो आजीवक संप्रदायों के लिए इस गुफा का निर्माण कराया था। तो आपको पता होगा vihar और चैत्यों का निर्माण किस कारण से करवाया गया था, वही कुछ चीजें हैं। ठीक है, तो ये कहाँ पर अवस्थित है, ध्यान रखिएगा, जहानाबाद बिहार में अवस्थित है और बराबर पहाड़ी पर स्थित कुछ गुफाएं हैं।
अब जो बराबर की एक पहाड़ी है, ठीक है, मान लीजिए एक पहाड़ी है ये, ठीक है, ये एक पहाड़ी है, तो इस पर कई सारी गुफाओं को बनवाया गया, अलग अलग गुफाओं को यहाँ पर बनवाया गया होगा। तो कह रहे हैं बराबर की पहाड़ियों पे कुछ गुफाएं अवस्थित हैं। आइए उनके नाम देख लीजिए, क्योंकि पीटी में अगर मैं बात करूं तो हो सकता है बराबर की पहाड़ी पर कुछ गुफाओं के नाम यहाँ पर चेंज करके दे दिए जाएं और आपसे पूछा जाए कि बराबर की पहाड़ी पे कौन कौन सी गुफाएं मिली हैं या बनाई गई हैं। तो सुदामा गुफा, कर्ण चौपड़ गुफा, लोमश ऋषि गुफा और इसके बाद विश्व झोपड़ी गुफा, ठीक है। तो ये बराबर की पहाड़ियों पे बनाई गई गुफाएं हैं। कहते हैं इसमें जो लोमश ऋषि गुफा है बच्चों, तो वो कहते हैं कि इसके प्रवेश द्वार, ये लोमश ऋषि गुफा है आपकी, यहाँ पर माफी चाहती हूँ लिखना मैं थोड़ा भूल गई थी। तो लोमश ऋषि जो गुफा है इसके प्रवेश द्वार पर दोनों पार्श्वों पर अर्धचंद्राकार आपका तोरण है। तोरण बच्चों क्या होता है? आपका मेन गेट होता है, द्वार होता है, एंट्रेंस गेट होता है। तोरण मिलते हैं और chaitya के मेहराव पर गतिमान हाथी की प्रतिमा भी बनाई गई है। तो जो chaitya के ये ऊपर आपको ये चीज दिख रही है ना, ये हिस्सा, इसमें ध्यान से देखेंगे आप तो यहाँ पर हाथी की गतिमान मतलब चलते हुए हाथियों के झुंड की जो एक चित्रकारी की गई है, तो यहाँ पर उनकी प्रतिमाओं को उकेरा गया है। आर्ट एंड कल्चर क्या है, यही सब चीजें पढ़नी है तो ध्यान रखिएगा। हाथी की इस तरह से झुंड में जाती हुई प्रतिमाओं के साक्ष्य हमें कहाँ से मिले हैं? बराबर की पहाड़ियों से मिले हैं। ऐसे ही पूछा जाता है ना प्रश्न, तो यहाँ पर ध्यान रखना। और इसमें अंदर देखेंगे आयताकार रूप में हॉल भी बने हुए हैं अंदर काफी बड़े बड़े, तो रहने के लिए निवास स्थान एक तरह से विहार और chaitya बनाए गए हैं, ठीक है। तो ये प्रतिमाएं उनको उत्कीर्ण किया गया है यहाँ पर। इसके बाद हम नेक्स्ट मूव करते हैं, इधर चलते हैं। देखिए क्या कह रहे हैं नेक्स्ट हमारा है कि नागार्जुन पहाड़ी की गुफाएं, ठीक है। अब इसके बाद मौर्य काल चल रहा है, अभी मैंने मौर्य काल में बताया था कि किन किन पहाड़ियों को पढ़ेंगे। तो नागार्जुनी जो पहाड़ी की गुफाएं हैं बच्चों, वो भी आप देखेंगे जहानाबाद बिहार में है। और बराबर की पहाड़ी की जो गुफाएं हैं जिनको अभी हमने पढ़ा था, उनसे कुछ किलोमीटर दूर आप देखते हैं दूरी पर नागार्जुन पहाड़ियां हैं, इसमें तीन गुफाएं हैं। और माना जाता है कि दोनों ही उसी समकालीन मतलब एक ही समय काल की ये दोनों पहाड़ियां को काटकर गुफाएं बनाई गई होंगी। इसमें तीन गुफाएं हैं। अब नागार्जुन पहाड़ियों में जो गुफाएं बनाई गई हैं तो वो कौन कौन सी है? वो आपकी गोपिका है, विदथी है, वापिया है। तो ये तीन अलग है। उसमें बराबर की पहाड़ियों में वो चार अलग थी, ये अलग है। यहाँ पर विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, ठीक है। और गोपिका के द्वार पर लेखों से ये पता चलता है, जो देखिए अब लेख, अलंकरण, प्रतिमाएं, इनसे हमें इतिहास के बारे में पता चल रहा है ना यहाँ पर। तो जो गोपिका का जो द्वार होगा, इसका जो द्वार है यहाँ पर, ठीक है, गोपिका, ये जो इसमें गोपिका जो एक गुफा है उसके कह रहे हैं कि द्वार पर, मेन गेट पे, तोरण पे कह सकते हैं, लेखों से पता चलता है कि अशोक के जो पोते थे ना, राजा दशरथ ने आजीवक संप्रदाय के अनुयायियों के लिए इसको बनवाया था। जैसे बराबर की पहाड़ियों में हमने पढ़ा था आजीवक संप्रदाय के अनुयायियों के लिए बनवाया था, वैसे ही यहाँ पर अशोक के पोते राजा दशरथ ने बनवाया था। किसके अंतर्गत बच्चों?
नागार्जुन पहाड़ी में राजा अशोक के राजा के पोते ने, राजा दशरथ ने यहाँ पर गोपिका जो एक गुफा थी उसमें वहाँ पर जो लेख लिखवाया गया था, तो वो आजीवक संप्रदायों के अनुयायियों के लिए जिसको बनवाया था उसमें कुछ लेख मिले हैं। क्लियर है। फिर उदयगिरी और खंडगिरी की जो गुफाएं हैं आपकी यहाँ पर बच्चों, तो ये भुवनेश्वर के निकट अवस्थित है, ठीक है, भुवनेश्वर के निकट अवस्थित है ये गुफाएं, और कलिंग के राजा खारवेल के अधीन इसको बनवाया गया था। तो किसके अधीन बनवाया गया था ये ध्यान रखना है, स्टेटमेंट में पूछ लिया जाता है। और ये गुफाएं हाथी गुम्फा अभिलेख के लिए काफी प्रसिद्ध है, जिसे ब्राह्मी लिपि में लिखा गया। अब दो फैक्ट्स आपको पता चले। पहला चीज कि यहाँ पर जो है हाथी गुम्फा अभिलेख के भी साक्ष्य हमें मिले हैं, यहाँ पर काफी प्रसिद्ध है, ठीक है। लेकिन अब वो ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं, तो हमें दो चीजें पता चली कि एक इस अभिलेख के साक्ष्य हमें यहाँ पर मिले हैं, और वो अभिलेख जो मिला है उसका लिपि क्या थी, ब्राह्मी लिपि थी। तो हो सकता है सिर्फ इससे आपका प्रश्न पूछ लिया जाए, क्योंकि प्रश्न के अंदर भी कई प्रश्न छुपे होते हैं कई बार, तो उसको भी हमें पढ़ना है, ठीक है। तो हाथी गुम्फा अभिलेख, इसको मैं रफ कर देती हूँ, थोड़ा ज्यादा <laughs> मैसी हो गया है शायद। तो जो हाथी गुम्फा आपका अभिलेख है बच्चों, तो कह रहे हैं कि उसको जो है यहाँ पर इस तरह से देखा गया है, उसे ब्राह्मी लिपि में लिखवा लिखा गया, प्रसिद्ध जो है मिला है। इसमें कौन कौन सी गुफाएं एज it is, जैसे उसमें हमने देखा उस पहाड़ी पे कई तरह की गुफाएं थी, उनका नाम था, सबका नामकरण था ताकि भविष्य में उसे लोग समझ सके, पढ़ सके, उनकी अपनी विशेषता थी। तो ये चीज यहाँ है कि रानी गुफा हो गया, रवि गुफा हो गया, ठीक है, मंचपुरी गुफा हो गया, गणेश गुफा हो गया। तो इसके अंदर की जो गुफाएं हैं उनको देख लीजिएगा, यहाँ पर प्रश्न बन जाता है। इसका पुराना नाम, अब तीसरा प्रश्न इसी कंटेंट से आप देखेंगे कि आपका तीसरा प्रश्न आया, ये तीसरा मैं लिख दे रही हूँ, ये आपका दूसरा है, ये आपका पहला है, इस तरह से ये चौथा है, मतलब कई तरह से है। अब इसके अंदर क्या है, जैसे इसका पुराना नाम कुमारी पर्वत था, तो उदयगिरी और खंडगिरी की जो गुफाएं हैं उसको पुरानी गुफा भी कहते थे। तो हो सकता है आपसे प्रश्न ये पूछ लिया जाए कि बताइए कि पुरानी गुफा जो है, कुमारी, माफी चाहती हूँ, कुमारी गुफा जो है, तो उसके आधार पर आपको ये ये स्टेटमेंट दे दिया जाए। लेकिन आपने तो खंडगिरी उदयगिरी की पहाड़ी पढ़ा है भाई, हमने तो नहीं पढ़ा कुमारी पर्वत और ये सब चीजें। लेकिन ध्यान रखना है प्राचीन समय पे इसका नाम, मतलब पुराना नाम इसका कुमारी पर्वत हुआ करता था, तो ये यहाँ पर याद रखना है, ठीक है। ये सारे देखिए मैं एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ही सारा बनाती हूँ, लिखती हूँ इसमें सारी चीजें, इतर उतर की चीजें नहीं लिखती कि इसके साथ ये कनेक्ट हो जाए, नहीं, जो पूछा जा रहा है सटीक बात करनी है, सटीक, ताकि आप जब पढ़े और आप जब प्रश्न हल करें तो आपको लगे कि प्रश्न आ रहा है, ठीक है, और आपसे भी हो रहा है। इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट मूव करते हैं। अब हमने मौर्यकालीन गुफाओं को पढ़ा बच्चों, अब हम यहाँ पर गुप्त और गुप्तोत्तर गुहा स्थापत्य को पढ़ेंगे, जिसमें सबसे पहले हम अजंता की गुफाओं को पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर क्या है, देखिए अलग अलग तरह मौर्य काल में जो गुफाएं थी उनका स्ट्रक्चर बनाने का तरीका अलग था, वहां पर उनकी सतह को चिकना रखते थे, थोड़ा अलग तरीके से कलाकारियां होती थी, अलग तरह से चित्रकारी होती थी, वो अलग विशेषताओं के साथ अलग उद्देश्य के साथ बनाए जाते थे। अब जब आप गुप्त और गुप्तोत्तर काल में आएंगे तो वो डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा कहीं कहीं, ठीक है। तो महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में बघोरा नदी के किनारे सह्याद्री पर्वतमाला पर अवस्थित है। यहाँ से UPSC का प्रश्न बना था और अभी आप वो देखेंगे और गलती की संभावना है तो आपसे मैं उम्मीद ही नहीं करती अभी, ठीक है। तो यहाँ पर या-, याद रखिएगा किस नदी के किनारे है, किस स्थान की बात कर रहा है, ठीक है। इन गुफाओं को वाकटक राजाओं के संरक्षण में बौद्ध भिक्षुओं द्वारा चित्रित किया गया था। तो वाकटक राजाओं के संरक्षण में जो बौद्ध भिक्षुक थे उनके द्वारा इसके अंदर कुछ चित्रण किया गया था, जिनको आगे हम समझेंगे वो क्या चित्रण था। ये बौद्ध भिक्षुओं के द्वारा था तो वही बौद्ध से संबंधित कुछ रहा होगा, ऐसे लिंक करना है, ठीक है। इसमें बताएंगे, आप देखेंगे कि इनमें जो है, इनमें बनाए गए चित्रों में फ्रेस्को चित्रकारी तकनीक का प्रयोग किया गया। जब आप चित्रकला पढ़ेंगे, भित्ति चित्र पढ़ेंगे तो उसमें क्या होता है, पहले क्या होता था प्राचीन समय पे बच्चों, हड़प्पा में क्या होता था, गीली मिट्टी के बर्तन बनाते थे, फिर हम उस पर चित्रकारी, मतलब चित्रकारी क्या करते थे वो लोग उस वक्त। इसके बाद समय बदला, उन्होंने वही जो गीली मिट्टी है प्लास्टर को लगाकर और वहां पर चित्रकारी दीवारों पे करना शुरू कर दिया, मतलब प्लास्टर को लगाकर गीली मिट्टी पे ऐसे चित्रकारी करना वहां पर दीवारों पे शुरू कर दिया। तो आपका फ्रेस्को चित्रकारी क्या है, वही है भित्ति चित्र का एक स्वरूप है, जिसको हम चित्रकला के समय पे बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं, इसलिए निरंतर मेरे साथ बने रहना है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, सब गुफाएं बनी, कुछ कुछ जो भी गुफाएं बनी उनमें से कुछ गुफा किसी और धर्म से संबंधित रही है कभी, तो कभी आप देखेंगे कुछ गुफाएं आपकी chaitya रही हैं, कुछ गुफाएं आपकी vihar रही हैं, और अभी तक आप बीच में आ गए हैं तो चलिए मैं बता देती हूँ। chaitya मतलब पूजा स्थल जहाँ पर स्तूप होता है। स्तूप क्या है वो भी मैं आपको बता चुकी हूँ लास्ट टू लास्ट लेक्चर में। और vihar भिक्षुओं के रहने का निवास स्थान है ना। तो अब यहाँ समझिए, यहाँ पर क्या है, उनतीस गुफाएं हैं टोटल, सबकी अपनी अपनी टोटल गुफाएं, जितनी बड़ी पहाड़ी रहेगी उसको उस हिसाब से काट पीट कर बनाया गया है। उनतीस गुफाएं, जिनमें से पच्चीस गुफाओं में बच्चे vihar है, जबकि चार में chaitya है, ठीक है। तो ये भी इस तरह से पूछ रहे थे क्या वहां पर vihar और chaitya के साक्ष्य पाए गए हैं, तो बिल्कुल मिले हैं। किसकी बात कर रही हूँ मैं, अजंता की गुफाएं बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पूरी तरह से बौद्ध धर्म से संबंधित है। बौद्ध भिक्षुओं के द्वारा यहाँ पर वाकटक राजा के संरक्षण में चित्रण किया गया है, पूरी तरह से बौद्ध धर्म से संबंधित है। बात करें गुफा संख्या उन्नीस और छब्बीस की, गुफा संख्या कई सारी गुफाएं उनको संख्या में अंकित कर दिया गया। तो गुफा संख्या उनतीस और छब्बीस जो है बुद्ध और बोधिसत्व और महापरिनिर्वाण की आकृतियों से उनको सुसज्जित किया गया। अब भाई बुद्ध के संबंध में बनाई जा रही है तो बुद्ध के संबंध में क्या मतलब उनके जीवन काल की बात की जाएगी, उनके महापरिनिर्वाण की बात की जाएगी, ठीक है, उनके बोधिसत्व की बात की जाएगी, उनकी जातक कहानियों को बताया जाता है। कहानी मतलब उनके पूर्व जन्म की कहानियां बुद्ध को, उनको यहाँ पर इस तरह से चित्रण किया गया है। तो ये आप ध्यान रखिएगा यहाँ पर, ठीक है। ये हम और अच्छे से पढ़ेंगे चित्रकला के अंदर। यहाँ पर सिर्फ आपको बताना है कि अजंता की जो गुफाएं हैं उसके अंतर्गत क्या क्या चीजें देखने को, सॉरी यहाँ पर देखने को मिली है। क्लियर है, कितने विहार हैं, कितने chaitya हैं, सबको मद्देनजर रखते हुए आपको नोट्स बनाना है। एक दो बार देखिए रिवीजन करेंगे ना, कुछ इतना टफ नहीं है, आप पे निर्भर करता है आप इसको सरल बनाना चाहते हैं या थोड़ा सा टफ बनाना चाहते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट मूव करते हैं एलोरा की गुफा। अब किसमें, गुप्त और गुप्तोत्तर स्थापत्य में अब हम कौन सी गुफा बच्चों पढ़ने वाले, एलोरा की गुफा। अभी हमने क्या पढ़ा था, अजंता की गुफा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या चीजें हैं, ये भी औरंगाबाद में एलोरा की गुफा जो है अवस्थित है। ये पांचवी से ग्यारहवीं सदी के बीच इसका निर्माण कराया गया था, तो उनका समय काल और उनका ड्यूरेशन जो था वो हमें याद रखना है स्थान के साथ साथ। यहाँ कितनी गुफाएं कह रहे हैं, यहाँ पर बत्तीस गुफाएं, वहां पर उनतीस थी, ठीक है। यहाँ पर बत्तीस गुफाएं हैं जो कि बौद्ध, jain और ब्राह्मण धर्म से संबंधित है। देखिए जिस समय पे ये सब चीजें गुफाएं बनवाई जा रही थी तो वहां पर बौद्ध धर्म को ध्यान में रखकर बनवाई गई थी, लेकिन अब टर्निंग पॉइंट क्या है, यहाँ से प्रश्न पूछेगी UPSC, ठीक है। अब हमने पढ़ा है कि जितनी गुफाएं, chaitya हैं, विहार है, इन सबका तो हमने निर्माण पढ़ा है कि बौद्ध से संबंधित है। अब यहाँ कह रहे हैं कि जो गुफाएं बनवाई गई ना केवल मात्र बौद्ध धर्म से संबंधित थी बल्कि jain और ब्राह्मण धर्म से भी संबंधित थी। कौन सी, एलोरा की गुफाएं। यहाँ पर ये ट्विस्ट आ जाता है और हमसे प्रश्न का उत्तर गलत हो जाता है, ठीक है। जिसमें हिंदू और बौद्ध गुफाएं मुख्य रूप से राष्ट्रकूट राजवंश के शासकों द्वारा और jain गुफाएं यादव राजवंशों के द्वारा बनवाई गई थी। अब ध्यान रखिएगा कौन सी गुफाएं आप देखेंगे, हिंदू और बौद्ध गुफाएं, ठीक है। हिंदू और बौद्ध गुफाएं ये राष्ट्रकूट राजवंशों के द्वारा बनवाई गई थी, जबकि jain गुफाएं जो बनवाई गई तीनों धर्म से संबंधित है ना, तो jain गुफाएं यादव राजवंशों के द्वारा, तो हो सकता है एज ए स्टेटमेंट आपसे पूछा जाए तो याद रखना है। कुछ अपनी ट्रिक बनाइए, अपनी ट्रिक शेयर किया करिए बच्चों आपस में कि देखिए इसको हमने इस तरह से याद किया है, इसको हमने इस तरह से याद किया, ट्रिक्स भी शेयर किया करिए कभी कभी। ग्रुप संख्या सोलह में, गुफा संख्या सोलह में जो है वो कैलाश मंदिर जो कि एक पत्थर को काट कर बनाया गया, तो कैलाश मंदिर यहाँ पर ब्राह्मण धर्म की भी बात कर रहे हैं, तो कैलाश मंदिर बनवाया गया। इसमें रावण को कैलाश पर्वत को हिलाते या उठाते हुए दिखाया गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपका elora gufa से बना हुआ है, ये जो है elora gufa है। इसके बाद यहाँ पर दिखाया कि ये जो रावण है उसने अपने ऊपर ऐसे जो कैलाश पर्वत उठा रखा है शिव को, तो यहाँ पर इस तरह से भी अंकन आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सब चीजें आपको याद रखनी है, चित्रकला में भी काम आएंगी कि कहाँ किस गुफा के अंतर्गत आप बताइए कि जो है रावण ने कैलाश पर्वत को उठाया हुआ है, हमें नहीं पता होगा, तो याद रखिएगा ये आपका कहाँ है, एलोरा की गुफा में। अब मेंस में कैसे प्रश्न बनता है, मेंस में कह सकते हैं कि चलिए भैया स्थापत्य कला के बारे में बताते हुए और मुगल काल के जो गुफा स्थापत्य कला उसका वर्णन कीजिए, ठीक है, लिखना पड़ेगा आपको उसको शब्दों में, तो क्या उसमें बताना पड़ेगा कौन कौन सी जो है गुफाएं मिली हैं, या फिर गुप्तोत्तर गुप्त काल के स्थापत्य कला का वर्णन करते हुए उसके फला फला जो है गुफा के बारे में जरा वर्णन करिए, कहाँ से वर्णन होगा, यहीं से वर्णन होगा। तो इस तरह से लिखने का प्रयास करना है, ठीक है बच्चों। तो कैलाश मंदिर का ये जो सैंपल है वो आपको एलोरा की गुफा से ऐसे चित्रण के द्वारा देखने को मिलता है।
इसके बाद एलिफेंटा की गुफा, ये भी गुप्त और गुप्तोत्तर स्थापत्य के अंतर्गत आता है। मुंबई के निकट महाराष्ट्र में एज इट इज ये अवस्थित है। इसका निर्माण लगभग पांचवी से छठी सदी के मध्य चट्टानों को काटकर, भाई जितनी भी गुफाएं बनी है चट्टानों को, शैलकृत गुफाएं, उनको चट्टानों को काटकर ही बनाया गया है। और ये शैव मत से संबंधित है, ठीक है, ये भी शैव मत से, शिव से संबंधित है ये। तो यहाँ पर ये चीजें याद रखिएगा। और इनसे प्राप्त जो मूर्ति है वो त्रिमूर्ति, मतलब जो शिव की त्रिमूर्ति होती है, यहाँ देखेंगे थ्री फेसेस है, ठीक है। ये त्रिमूर्ति की बात करें तो त्रिमूर्ति सबसे प्रमुख है जो भगवान शिव के महेश्वर रूप को प्रदर्शित करती है, ठीक है। तो ये सारे पिक्चर्स के साथ जो मैं आपको पढ़ाती हूँ उसका उद्देश्य यही है आप विजुअलाइज कर पाए, सिर्फ रट्टाफिकेशन नहीं है बच्चों art and culture, please try to understand. आपको इसको मतलब फील करना होगा, महसूस करना होगा। ये सोचिए अच्छा नागार्जुन पहाड़ियों में क्या होता होगा, अच्छा एलिफेंटा, एलिफेंटा मतलब एलिफेंट कितना विशाल होता है, कितनी बड़ी चीजें होती है, कितना कुछ उस पर ड्रॉ कर, ऐसे काइंड ऑफ ऐसे आप याद कर सकते हो उन चीजों को ना, अपनी ट्रिक लगाइए। देखिए ट्रिक वही जो आपके सही काम आए, वो कितनी भी मूर्खतापूर्ण लगे सामने वाले को, क्या ये ट्रिक होती है जिसमें फनी हो और आपको याद हो जाए चीजें, उससे अच्छा चीज क्या हो सकती है। तो ऐसे ट्रिक बनाइए कि अच्छा एलिफेंटा में शैव मत से संबंधित, अच्छा वहाँ त्रिमूर्ति मिली हुई, अच्छा इस तरह से होता है, ओके ओके यहाँ पर त्रिमूर्ति सबसे प्राचीन है, भगवान शिव की बात कर रहे हैं, तो क्या जैन धर्म में भी था यहाँ पर साक्ष्य मिले, क्या ब्राह्मण धर्म का नहीं? तो उस तरह से आप याद करिए। एलिफेंटा की गुफा लिखा, उसके नीचे पॉइंट लिखे शैव मत से संबंधित त्रिमूर्ति मिली है, इस सदी में बना ये स्थान है, बस दैट्स इट. फिर अपना उसे शब्दों में पिरोइए आप, बस ऐसे ही नोट्स बनते हैं। नोट्स का मतलब तो ना चिट्ठी का चिट्ठा बनाना है आपको, पॉइंटर लिखिए, पॉइंटर लिखिए, उसे अपनी भाषा में तब्दील करिए, ठीक है। इसके बाद बाघ की गुफाएं, अब बाघ से क्या समझ आता है आपको, इसको आप बाघ की गुफाओं को कैसे लिंक कर सकते हैं इकोलॉजी और इन्वायरमेंट के साथ, तो ऐसे लिंक करते हुए ऑल सब्जेक्ट्स को पढ़िए। कोई भी सब्जेक्ट आप सेपरेट पढ़ने चलेंगे ना नहीं समझ आएगा, उसको जहां पर जितना कनेक्ट हो सकता है ना आपकी आंसर राइटिंग में, उसको अलग अलग सब्जेक्ट्स के साथ कनेक्ट करिए। इसका क्या महत्व रहा होगा, इसका ज्योग्राफी के एस्पेक्ट से क्या महत्व है। कहा जा रहा है कि अच्छा जब हम उधर जाएंगे वेस्टर्न पार्ट में जाएंगे जैसे बताया था, तो वहाँ की चट्टानें मुलायम थी, ऐसा क्यों रहा होगा, हम पढ़ा आर्ट एंड कल्चर है पर ज्योग्राफी से जोड़ेंगे उसका क्या महत्व रहा होगा। मंदिर स्थापत्य पढ़ेंगे तो हम देखेंगे वहां पर अच्छा इतनी भव्यता से बनाया गया, क्या ज्योग्राफिकल स्ट्रक्चर रहा होगा वहां पर, अच्छा वहां का जो इकोनॉमिकल स्टेज क्या रही होगी, कैसी चित्रकारी की बात करें, कैसे लोगों का रहन सहन होगा, उस समय की वास्तुकला कैसे होगी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में क्या किया होगा। तो ऐसे कनेक्ट करके पढ़िए, आंसर राइटिंग का मजा ही तब आएगा। सिर्फ आर्ट एंड कल्चर पूछ रहे, सिर्फ वही आपने लिख दिया, जहां जैसी डिमांड वैसा काम, बस, ठीक है। आइए देखिए बाघ की गुफा है, तो ये मध्य प्रदेश के बाघनी नदी के तट पर, ध्यान रखिएगा किस नदी के तट पर अवस्थित है। पांचवी से छठी सदी में इसको निर्मित कराया गया था और यहाँ पर कुल नौ गुफाएं हैं।
और ये सभी विहार है, विहार जहाँ पर भिक्षुओं के रहने स्थान की बात करें, इसीलिए आगे कह रहे हैं जो कि बौद्ध धर्म से संबंधित है। तो बिहार उस वक्त भिक्षुओं के रहने के लिए बौद्ध धर्म से संबंधित जो अनुयायी थे उनके लिए बनवाया गया था, ठीक है। इन गुफाओं में ओपेरा के भी दृश्य मिले। अब मजेदार बात सुनिए जरा, अब जब मैं आपको पढ़ाती हूँ कि नृत्य, जब मैंने पढ़ा है ना नृत्य की जो मैंने क्लासेस ली हैं, तो नृत्य के पहले साक्ष्य प्राचीन समय में ऐसे मिले। हमें कैसे पता चला नृत्य जैसी विद्या हमारे वर्तमान में जो आज विद्यमान है वो प्राचीन समय में भी थी, क्योंकि चित्रकारी के थ्रू उसके साक्ष्य मिले। ऐसे ही पहाड़ियों में, गुफाओं में उनके साक्ष्य मिले हैं। तो ओपेरा एक यंत्र है ना, वाद्य यंत्र, ओपेरा के भी जो है दृश्य है और जिसमें नृत्य, गायन और वादन के साथ साथ अभिनय को भी दिशा दिखाया गया है। मतलब उस समय पे भी उसकी एक अपनी महत्वता थी, ऐसा नहीं अचानक से उपज गया ये, है ना, उस समय भी अपनी महत्वता थी जिसको वहां पर उकेरा गया है, जो कि बौद्ध धर्म से संबंधित था। नौ गुफाएं थी और सभी ये विहार हुआ करते थे, ठीक है। और उन गुफा में ये सब चीजें मिली है। UPSC ने बच्चों पूछा है, इससे ज्यादा मैं आपको कैसे समझाऊं। इसके बावजूद भी बच्चे पूरा वीडियो नहीं देखते हैं और प्रश्न करते हैं, बहुत तकलीफ होती है कि इतनी मेहनत के बाद आप अगर रिस्पॉन्स अच्छा नहीं करेंगे तो कैसे, क्या हुआ फिर इतनी मेहनत करने का। हमारा उद्देश्य है आप अचीव करें अपने उद्देश्य को, लेकिन उसके लिए आपको पूरा वीडियो सुनना पड़ेगा। पूरा वीडियो नहीं सुनते हैं आप लोग और बीच में छोड़ देते हैं और फिर कहते हैं मैम ये समझ नहीं आ रहा, वो समझ नहीं आ रहा। पूरा आ, करा करिए, जब भी कोई काम करें तो उसे अंतिम अंजाम पर पहुंचाएं, ठीक है। इन गुफाओं में भित्ति चित्र हमने बताया था, चिकनी मिट्टी पे कैसे प्लास्टर के साथ उसको बनाया जाता था। उसमें भित्ति चित्र जो मिले वो आध्यात्मिकतावादी की बजाय भौतिकवादी अधिक है, ठीक है। अब जैसे गायन नृत्य ये क्या है, ये कहीं ना कहीं भौतिकवादिता को भी, भौतिकतावादी को भी दर्शाते हैं। तो यहाँ पर जो ये चित्र मिले हैं भित्ति चित्र, वो आध्यात्मिक कम है, ठीक है, किसी धर्म से संबंधित कम है, बल्कि भौतिक चीजों पे ज्यादा उन्होंने वहां पर अंकन किया, उसका चित्रण किया है। किसमें, बाघ की गुफाओं में। यहाँ पर ये पिक्चर रहा, देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, उदयगिरी की गुफाएं। अब ये आपका गुप्त गुप्तोत्तर में, ये भी मध्य प्रदेश में स्थित है बच्चों, ठीक है। और यहाँ कुल 20 गुफाएं हैं। चंद्रगुप्त द्वितीय के संरक्षण में 5वीं सदी में इसका प्रारंभ जो है करवाया गया था। और धार्मिक मूर्तियों की बारीक और भव्य नक्काशी इसकी प्रमुख विशेषताएं हैं। तो धार्मिक मूर्तियां जो है उसकी जो यहाँ पर उनको पूरा चित्रांकन किया गया, ये देख रहे हैं, ये ये भी पूरी धार्मिक मूर्तियों का एक चित्रांकन किया गया, इसको भी बनाया गया, उकेरा गया, उसके थ्रू कहानी को गढ़ा गया है बच्चों, ठीक है। तो कह रहे हैं धार्मिक मूर्तियों की बारीकी से भव्य नक्काशियों पे बहुत ध्यान दिया गया है, ठीक है। और ये देखेंगे आप इसके हिंदू और jain धर्म से संबंधित है। तो उदयगिरी की जो गुफाएं हैं वो आपका बौद्ध से नहीं जबकि हिंदू और jain धर्म से संबंधित है। ये डिफरेंस जरूर याद रखिएगा, छोटी सी चीज है, मतलब आप मिस कर जाएंगे तो बहुत गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। हिंदू और jain धर्म से संबंधित यहाँ शिव, नरसिंह, नारायण यानी कि विश्राम करते हुए जो आपके विष्णु जी हैं उनकी चित्रण मिला है। और स्कंद के समर्पित गुफाएं हैं यहाँ पर। इसको हम जब चित्रकला देखेंगे तब बहुत अच्छे से पढ़ेंगे यहाँ पर, ठीक है।
ये आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दी गई हैं। ये आपकी उदयगिरी की गुफाएं हैं, मध्य प्रदेश में है। कुछ नहीं करना है, उदयगिरी की गुफाएं कहाँ पर हैं, ठीक है। फिर लिखिए उसमें कि इसका स्थान क्या है, इसका समय काल क्या है। राइटिंग कुछ खास नहीं आ रही है, इस पर एडजस्ट करना होगा आपको। स्थान क्या है, समय क्या है, किसके द्वारा बनवाया गया है, ठीक है, किसके द्वारा बनवाया गया है ये ये ध्यान रखना है आपको। फिर इसके बाद इसमें किन के किस धर्म से जुड़ा है, ठीक है, किस धर्म से जुड़ा है, कुल यहाँ पर कितनी गुफाएं हैं, क्या वो गुफाएं अलग अलग धर्मों से हैं या एक ही धर्म से हैं। ऐसे लिखिए, आंसर राइटिंग शुरू करिए और जब मैं आपको लाऊंगी तब आप उसमें देखिएगा कैसे उसको लिखते हैं और बेहतर तरीके से, ठीक है। फिर मंडे पे मंडपेश्वर की जो गुफा है ये मुंबई के बोरीवली में अवस्थित है। उन्हें परवर्ती गुप्त काल में ब्राह्मण गुफा के रूप में विकसित किया गया था, ब्राह्मण गुफा के रूप में, ठीक है। और बाद के काल में ये ईसाई गुफा में परिवर्तित हो गया। तो कैसे ये ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है उसको यहाँ पर ध्यान रखना। इस स्थल के अवशेषों में नटराज मिले हैं, सदाशिव मिले हैं, अर्धनारीश्वर मिले हैं, इनकी मूर्तियां यहाँ पर सम्मिलित करके मिली मिली हैं, क्योंकि पहले ये ब्राह्मण गुफा के रूप में था ना, तो यहाँ पर कुछ जो है हिंदू धर्म से संबंधित आपको चीजें साक्ष्य देखने को मिले। तो नटराज की जो अवशेष है, अर्धनारीश्वर के हैं, ये सब कहाँ मिले हैं, तो इसके अंतर्गत मिले हैं, ध्यान रखना है, ठीक है। और नोट्स बना के जरा मुझे ग्रुप पे भी शेयर किया करिए कि क्या बनाया है, आप कैसे बना रहे हैं इन चीज़ों को। सिर्फ बातें ही चल रही है ग्रुप में या काम भी हो रहा है? मेरा यहाँ आने का मतलब जो अर्थ है वो निरर्थ नहीं होना चाहिए, निरर्थक नहीं होना चाहिए। पढ़ते रहिए लगातार। अब इन प्रश्नों के उत्तर तो हम बाद में ही देखेंगे, इसको मैं आपको पीडीएफ में इसके आंसर बताऊंगी। अभी आप लोगों के लिए काम है, जरा ध्यान से और सटीकता से इनको पढ़िए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन, देखिए एग्जाम के हॉल में जब हम प्रश्न पढ़ रहे होते हैं, क्या डिमांड है, सही है कि गलत है, विशेष ध्यान देना है। पहली चीज 2021 का ही प्रश्न है आपका ये। तो अजंता की गुफाएं बागोरा की तंग नदी घाटी पर अवस्थित है। अभी मैंने कहा था ध्यान देना है आपको, पूछा जाएगा अवस्थिति स्थान वगैरह। सांची का स्तूप चंबल की तंग नदी घाटी पर है, ठीक है भाई। पांडवलेन गुफा नदी नर्मदा की तंग नदी पर है, ठीक है। अमरावती का स्तूप जो है वो गोदावरी की तंग नदी पर है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए आप, ये सब नदियों की बात कर रहे हैं। अब जब आप ये प्रश्न सॉल्व करेंगे तो आप एटलस भी रखिएगा, क्यों? इससे आप ज्योग्राफी भी सीख पाएंगे, आपको पता चलेगा कि भाई ये जो नदी है वो किधर है, ये नदी की जो गोदावरी नदी की बात करें वो किससे कनेक्टेड है, किस कहाँ से निकलती है। तो इस तरह से आपको ज्योग्राफी का हिस्सा भी रेडी होगा। तो चलिए इसका उत्तर फटाफट से जरा आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, और जो कमेंट बॉक्स में नहीं बता रहे हैं वो जरा ग्रुप में आइए, ठीक है, वहां पर बताइए और इसका उत्तर बताइए। मैं नहीं बताऊंगी आज आप लोगों को इसका उत्तर, क्योंकि आपको डेली पका पकाया मिल जाता है, फिर आप मेहनत नहीं करते हैं कुछ लोग। तो इसका आंसर मुझे फटाफट से कमेंट बॉक्स में बताइए।
UPSC को सीरियसली नहीं लेंगे तो UPSC आपको सीरियसली नहीं लेगी, ठीक है। 2013 का प्रश्न है, भारतीय शिलावस्तु जो है आपका इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला पहला कथन क्या कह रहा है, बादामी की गुफाएं भारत की प्राचीनतम अवशिष्ट शैलकृत गुफाएं हैं। Is it true और नॉट, आप डिसाइड करिए। बराबर की शैलकृत गुफाएं सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य, ऐसा पढ़ा है क्या मैंने, सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है पढ़ाया होगा मे बी, आजीविकों के लिए बनवाई गई थी, बट सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य, आप देखिए जरा मैंने क्या पढ़ाया, पीछे जाइए। एलोरा में गुफाएं विभिन्न धर्मों से बनाई गई हैं, अभी मैंने बताया, मैं वही कंटेंट सिर्फ आपको बच्चों दे रही हूँ, बार बार कह रही हूँ, जो एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है, तो उसको सीरियसली लीजिए, ठीक है। तो उपरोक्त कथनों में से कौन से कथन सही है, केवल एक, केवल दो और तीन, केवल तीन, एक, दो और तीन। इसका आंसर बताइए, गलती नहीं होनी चाहिए, जाके पीछे रिवाइज करिए, सब कुछ इसमें है, सब कुछ मेरे कंटेंट में आपको ये मिलेगा, पीडीएफ मिलेगा, इसके बाद रिवाइज करके इसको करिएगा। बराबर पहाड़ियों में लोमश ऋषि, ऐसे ही प्रश्न भी पूछा जाता है ना, कथन एक कथन दो। तो जो आपका ये है कि बराबर पहाड़ियों में लोमश ऋषि और सुदामा की गुफाएं, जो माफी चाहती हूँ बच्चे, यहाँ पर ना ये कथन एक में लिखना भूल गई, ये कथन दो है आपका, ठीक है, क्लियर हो गया ना। तो बराबर पहाड़ियों में लोमश ऋषि और सुदामा की गुफाएं जो लकड़ी के स्थापत्य आदि रूप पर आधारित है, भारत में सबसे प्राचीन गुफा वास्तुकला का उदाहरण है। इस तरह से स्टेटमेंट देखिए, UPSC जितने लंबे स्टेटमेंट देगा ना आपको घबराएगा, लेकिन सबसे आसान उत्तर मुझे ऐसा लगता है कि सबसे आसान उत्तर उसका होता है, उसमें जरूर ट्रिक छुपी होती है, ठीक है। बराबर की पहाड़ियों की गुफाएं चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा आजीविक आजीवक संप्रदाय को समर्पित की गई थी। तो ये कह रहा है कि अलग अलग दोनों कथन सत्य हैं और दो कथन दो सत्य है, कथन एक सही व्याख्या करता है, अलग अलग दोनों जो कथन है वो सत्य है, लेकिन कथन दो एक की सही व्याख्या नहीं करता है। कथन एक सत्य है लेकिन कथन दो गलत है, कथन एक गलत है लेकिन कथन दो सत्य है। देखिए ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे, तो इसके लिए जब तक आपने तैयारी नहीं किया होगा, खुद को अच्छे से मजबूत नहीं किया होगा और रिवीजन नहीं किया होगा, प्रैक्टिस नहीं की होगी मॉक टेस्ट की, तो ये प्रश्न आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपने टॉपिक को नहीं समझा। और आर्ट एंड कल्चर में बारीकी सी चीज़ों को अगर नहीं समझा, याद नहीं करना है, नहीं समझा, तो गया प्रश्न आपके हाथ से, ठीक है। करेंगे ना आप इसको, अब इस पे मत कमेंट करिए कि मैम आप वहीं करा दीजिए करिए, मैंने टॉपिक किस लिए कराया है, सब कुछ मैं करा दूंगी, मैं ही UPSC का पेपर दे देती हूँ, ऐसा तो नहीं हो सकता ना, आपको जाके देना है ना, आपका अटेम्प्ट है, तो सीरियसली लीजिए इसको। और इन तीनों प्रश्नों को जो है करिए, पीडीएफ पढ़िए, जैसे ठीक लगता है, do whatever you want to do, लेकिन इसका आंसर मुझे चाहिए, ठीक है।
इसके बाद यहाँ पर आपको बताया था मैंने स्टार्टिंग में बच्चों की आपका जो ये बैच है, बैच फोर बाईस अप्रैल से शुरू हो रहा है। अभी तक एडमिशन नहीं लिया है, ले लीजिए। और शाम में छः बजे इसमें लाइव क्लासेस रहेंगी। आप मेरा अगर कोड एस वी लाइव इस्तेमाल करते हैं तो मात्र अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में ये कोर्स आपको उपलब्ध हो जाएगा। तो ये प्रारंभिक और मुख्य दोनों परीक्षाओं से जीएस का संबंधित रहेगा, डायरेक्ट टीचर से रूबरू हो सकेंगे। और यहाँ पर आप ये स्टडी आई क्यू को आप यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं इनकी वेबसाइट्स पर या इनके सोशल मीडिया पर, तो इनको देख सकते हैं। अपना ध्यान रखें, निरंतर पढ़ते रहें। दो हज़ार तेईस के लिए जो पेपर दे रहे हैं, चाहे वो यूपी का हो, UPPSC का हो या फिर मतलब UPSC का हो, तो अच्छे से लगातार पढ़ते रहिए। मेरे द्वारा कोई भी मदद चाहिए आपको इस तरह की पढ़ने के लिए तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। फालतू मैसेज नहीं, सिर्फ जो पढ़ाई से संबंधित है वही मैसेज करिए, ताकि जो लोग सीरियसली इनको ले रहे हैं उनका नुकसान ना हो, है ना। तो फालतू के डिस्कशन को छोड़ते हैं, मेन मुद्दे पे आते हैं। अभी यही कुछ क्षण है बस जीवन में अपना जो लक्ष्य है उनको हासिल करने के लिए, फिर ये समय निकल जाएगा और वक्त निकलने के बाद फिर कुछ नहीं रह जाता सिवाय पछताने के। तो जीवन में काश नहीं होना चाहिए, ठीक है। अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें, उनकी सेवा करें और निरंतर पढ़ते रहें, हमारे साथ जुड़े रहें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और जल्द मिलेंगे फिर वेडनेसडे को। अभी मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे सुबह सात बजे आपको ये क्लासेस मिलेंगी। तो फिलहाल अपना ध्यान रखें, नोट्स बनाते रहें। धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.